हलो एवरिवान वेलकम तु देन्फस्टोर हाउस कैसे हैं आप सब होप यहां पर मैं कपड़े सुखा रही हूं चत पे क्योंकि बहुत मुश्किल से बहुत ही कभी कभी आजकल दर्शन हो रहे हैं सूर्य भगवान के और जिस दिन दर्शन हो जाए न समझ आज बहुत अच्छा दिन है क्योंकि कम से कम कुछ नहीं तो कपड़े तो सूखेंगे यार कपड़े नहीं सूख रहे हैं बहुत परिशानी हो रही है और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कनिश बहुत खेलकुद कर रहा है त तो ये नेक्स टे का व्लॉग था और इधर न ये जो इसको पैर में नस चड़ी थी ये वही प्रॉब्लम थी जो मुझे डाउट हो रहा था कि इसके पैर में नस चड़ी है एक्चली हमने किया क्या है उस दिन हम कनिश को रात को मम्मी के यां ले गए क्योंकि मुझे ये ल पास तो फाइनली हमने वही करा इसको महा लेके गए इसने महा पे खूब मस्ती करी और दीरे दीरे ये भूली गया कि मेरे पैर में कोई दर्द था और नेक्स टे ये बिलकुल नॉर्मल और फाइनली जब बच्चा बिलकुल ठीक हो जाए मस्ती से घूमने फिरने लगे न तब जाके एक सच में एक मा को नो तब ही तसल्ली होती है और यहाँ पर अब ये जो बाकी के जो मेरे इतने सारे ये हरे भरे बच्चे है ना इनका भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पर मैं कुछ गमलो को शिफ्ट कर रही थी एक्चली गमले ना कुछ तूट करेते क्योंकि प्लास्टिक है तो तूटे गाई धीरे-धीरे कितने भी आप अच्छे प्लास्टिक ले आई है लेकिन धीरे-धीरे वो वाकई में तूटने शुरू हो जाते हैं कितने भी बड़िया से बड़िया प्लास्टिक हो प्लास्टिक टो प्लास्टिक होता है जो सिमेंटेड या मिट्टी के कमले है वो फिर भी सही है बट मैंने देखा जो सिमेंटेड गमले है वो मेरे भी पांच साल में अब वो थीरे-थीरे अपने आपी तूटने यहां पे ना एक temporary थोड़ा सा जुगाड कर रही हूं कि grow bags तो अभी मेरे पास नहीं है, मैंने grow bags online देखे काफी costly आते हैं क्योंकि अगर बड़े वाले grow bags लेंगे तो एक grow bag की cost ही करीब 300-400 के आसपास है अगर बड़े वाला लेते हैं, तो ऐसे तो मेरा जो पूरा अपने terris garden के according अगर मैं लेने लग गई तो मुझे तो लग रहे है मैं 37,000 के तो grow bag ही आ जाएंगे, तो इतना तो effort में बिलकुल नहीं कर सकती तो यहां पे जो मैं कर सकती हूं, उसको करने का try कर रही हूं कि जितने भी यह कटे होते हैं न, बोरे प्लास्टिक वाले इन में मैंने पहले भी बहुत सारे पौधे लगाए हुए हैं और वो अच्छे चलते हैं सबज्या भी लगाई, वो भी अच्छे चलती हैं और फ्लारिंग प्लांट्स भी लगाए, वो भी बढ़िया चले, मुझे कोई शिकायत नहीं हुई तो मैंने इन ही में लगाने का decide करा, finally तो आज सारा काम जितना हो पाया, सब काम खतम करके तीन बज़े से, अभी साड़े साथ बच रहे हैं और तीन बज़े से, मैं इसी जगे पर बैठी हुई हूँ मेरा बैक पेन इतना सीवियर हो रहा है अज, इतना एक्स्ट्रीम कि अजी संद है हुम, हस्बन भी बहुर टायड आयते अज ऑफिस से तो अज फिर डिसाइड करा कि खाना म भार से मंगारे क्योंकि मेरे बसकी बिल्कुल भी नहीं है उठना मैंने सोचा था कि पावबाची बनाऊंगी और इसकी वीडियो भी बनाऊंगी आलो भी बॉइल कर लिये थे बढ़ तीन बज़े के बाद से, कॉड नोस, क्या हुआ है मैं इसी जगे पर बैठी हुई हूई हूँ इतना सीवियर इतना सीवियर बैक पें हो रहा है और अभी भी डबल कुशन लगा रखे है हाँ उआ विटा हाँ इसको पढ़ाना भी असान नहीं है एक तो यार डबल कुशन लगा रखे है ।कया है गरम पानी की बॉटल लगा रखे है मूव लगा रखिये, still no relief अब अब मुझे लग रहा है painkiller खाने पड़ेगी नहीं सारा erase कर दो सब बहुत गंदा है अब मुझे लग रहा है painkiller खाने पड़ेगी क्योंकि खालत बहुत severe होती जारी है और शाड़े साथ हो रहे हैं, अब मैं व्लॉक का इंड करती हूँ क्योंकि इस से आगे तो मेरी हिम्मत ही नहीं कुछ भी करने की so till then good bye मैं मिलूँगी आपसे next video में थोड़ाच energetic मिलूँ अब क्योंकि पिछले एक दो व्लॉक से बिल्कुल ऐसी सी हो रखी हो और हाँ कनेश का पैर अब काफी ठीक है बेटे रहे इसका एक दिन पूरा अना मूव लगाया था थोड़ा थोड़ा मूव लगा के और सौक्स पनाई थी तो उसके बेभी के पैर में नस चड़ीती शायद और आज काफी बेटे रहे अब खेलकूद रहे तो अब काफी पेटे रहे कननू खेलकूद रहे तो मेरी टेंशन कुछ कम होई मैंना मैं बहुत टेंशन में होगी ती बतानी क्या होगया बच्चे को अच्छा लो यार मैं मिलूंगी अब नेक्स वीडियो में तिल देन गुद्बाई कमत्ती हुद्बाई वाथ वाथ ही वाथ ही तो फंदे वर्य नाइस अब श्म मैं से बैठ गई और इसको पढ़ाने की कोशिश करूए यह अब तूरा घर मेरा पूरा घर मैस हो रख यह वाथ हमूरा थी फुरा थुरा फॉरा थुरा जू चलो मैं कर दो इस फ्लोग का एंड तिल देन गुद्बाइ नेक्स वीडियो में लाइक शिर और सब्सक्राइब कर दीजिए गाव भाई वाई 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 लिए वहाई हिंदी संदेड